ओम शांति। आज की तारीख है चौदह आठ दो हज़ार बाईस। आज बाबा के अव्यक्त महावाक्य हैं, जो कि तेरह दो उन्नीस सौ बानवे के हैं। आज बाप दादा बच्चों से कहते हैं, आज सर्व शक्तियों के सागर और सच्चे स्नेह के सागर दिलाराम बाप दादा अपने अति स्नेही समीप बच्चों से मिलने आए हैं। आज बाबा अपने अति स्नेही समीप बच्चों से मिलने आए हैं। ये रूहानी स्नेह मिलन व प्यार का मेला विचित्र मिलन है। मिलन मेले सतयुग आदि से लेकर कलियुग तक अनेक हुए हैं, लेकिन ये रूहानी मिलन मेला अब संगम पर ही होता है। ये मिलन रूहानी मिलन है। ये मिलन दिल वाला बाप और सच्चे दिल वाले बच्चों का मिलन है। ये मिलन सर्व अनेक प्रकार के परेशानियों से दूर करने वाला है, रूहानी शान की स्थिति का अनुभव कराने वाला है। ये मिलन, आज बाबा कितनी सुंदर मिलन की बातें बता रहे हैं। ये मिलन सहज पुराने जीवन को परिवर्तन करने वाला है। ये मिलन सर्वश्रेष्ठ प्राप्तियों के अनुभूतियों से संपन्न बनाने वाला है। ऐसे विचित्र प्यारे मिलन मेले में आप सभी पद्मापदम भाग्यवान आत्माएं पहुंच गई हो। आप सभी पहुंच जाइए madhuban और समझिए बाबा हमसे ये मिलन मना रहे हैं और बाबा हमसे कह रहे हैं कि आप सभी पद्मापदम भाग्यवान आत्माएं पहुंच गई हो। ये परमात्म मेला सर्व प्राप्तियों का मेला, सर्व सम्बन्धों के अनुभव का मेला है, सर्व खजानों से संपन्न बनने का मेला है, संगम युगी श्रेष्ठ अलौकिक संसार का मेला है। कितना प्यारा है, कितना प्यारा ये मेला है। और इस अनुभूति को अनुभव करने वाले, पात्र बनने वाले आप कोटों में कोई, कोई में भी कोई परमात्म प्यारी आत्माएं हो। कोटों की कोट आत्माएं इस अनुभूति को ढूंढ रही हैं और आप मिलन मना रहे हो। कितनी आत्माएं परमात्मा मिलन की अनुभूति को ढूंढ रही हैं और आप कितने पद्मापदम भाग्यवान बच्चे हो जो बाबा से ये मिलन मना रहे हो। और सदा परमात्मा मिलन मेले में ही रहते हो, क्योंकि आपको बाप प्यारा है और बाप को आप प्यारे हो। तो प्यारे कहाँ रहते हैं? सदा प्यार के मिलन मेले में रहते हैं। तो सदा मेले में रहते हो या अलग रहते हो? बाप और आप साथ रहते हो तो क्या हो गया?
बाबा ने कहा, बाप और आप साथ रहते हो तो क्या हो गया, मिलन मेला हो गया ना। कोई पूछे आप कहाँ रहते हो तो फलक से कहेंगे हम सदा परमात्मा मिलन मेले में रहते हैं। इसी को प्यार कहा जाता है। बाबा ने कहा तो फलक से कहेंगे हम कहाँ रहते हैं, हम सदा परमात्मा मिलन मेले में रहते हैं। इसी को प्यार कहा जाता है। सच्चा प्यार अर्थात एक दो से, तन से व मन से अलग नहीं हो, ना अलग हो सकते हैं। बाबा ने कहा सच्चा प्यार अर्थात एक दो से, तन से व मन से अलग नहीं है, ना अलग हो सकते हैं, ना बाबा से कोई हम बच्चों को अलग कर सकता है। चाहे सारी दुनिया की सर्व करोड़ों आत्माएं, प्रकृति, माया, परिस्थितियां कुछ भी हो, वो कितना भी अलग करना चाहें, किसकी ताकत नहीं जो इस परमात्मा मिलन से अलग कर सके। कितनी सुंदर बात बाबा आज कह रहे हैं। चाहे प्रकृति, माया, परिस्थितियां कुछ भी हो जाए, लेकिन किसकी ताकत नहीं जो इस परमात्मा मिलन से अलग कर सके। इसको कहा जाता है सच्चा प्यार। प्यार को मिटाने वाले मिट जाएं, लेकिन प्यार नहीं मिट सकता। ऐसे पक्के सच्चे प्रेमी हो ना, बाबा आज पूछ रहे हैं बच्चों से, ऐसे पक्के सच्चे प्रेमी हो ना, आज पक्के प्यार का दिन मना रहे हो। ऐसा प्यार अब एक जन्म में ही मिलता है। इस समय का परमात्म प्यार अनेक जन्म प्यार संपन्न जीवन ही प्रारब्ध बना देता है। इस समय का परमात्म प्यार अनेक जन्म का प्यार संपन्न जीवन की प्रारब्ध बना देता है। लेकिन प्राप्ति का समय अभी है, बीज डालने का समय भी अभी है। इस समय का कितना महत्व है। जो सच्चे दिल वाले के प्यारे हैं वह सदा लव में लीन रहने वाले लवलीन हैं। जो सच्चे दिल वाले के प्यारे हैं वो सदा लव में लीन रहने वाले लवलीन हैं। तो जो लव में लीन आत्माएं हैं, ऐसे लवलीन आत्माओं के आगे किसी के भी समीप आने की, सामना करने की हिम्मत नहीं है, क्योंकि आप लीन हो। किसी का आकर्षण आपको आकर्षित नहीं कर सकता, क्योंकि आप लीन हो। किसी का आकर्षण आपको आकर्षित नहीं कर सकता। जैसे विज्ञान की शक्ति धरनी के आकर्षण से दूर ले जाती है, तो ये लवलीन स्थिति सर्व हद की आकर्षणों से बहुत दूर ले जाती है। अगर लीन नहीं तो डगमग हो जाते हैं। अगर बाबा के लव में लीन नहीं है तो क्या होती है स्थिति? डगमग हो जाती है। लव है लेकिन लव में लीन नहीं है।
लव तो है, बाबा से प्यार तो है, लेकिन उसमें लीन नहीं है। अभी किसी से पूछेंगे आपका बाप से लव है तो सभी क्या कहेंगे, हाँ है, लव है। लेकिन सदा लव में लीन रहते हैं। अगर बाबा बच्चों से पूछें क्या सदा प्यार रहता है तो क्या कहेंगे? इसमें हाँ नहीं कहेंगे। सिर्फ लव है इस तक नहीं जाना, लीन हो जाओ, लव में लीन हो जाओ, बाबा के प्यार में समा जाओ। इसी श्रेष्ठ स्थिति को लीन हो जाने को ही लोगों ने बहुत श्रेष्ठ माना है। अगर आप किसी को भी कहते हो हम तो जीवन मुक्ति में आएंगे, तो वो समझते हैं कि चक्कर में आने वाले हैं और हम चक्कर से मुक्त होकर लीन हो जाएंगे, क्योंकि लीन होना अर्थात बंधनों से मुक्त हो जाना। लव में लीन होना अर्थात बंधनों से मुक्त हो जाना। इसीलिए वे लीन अवस्था को बहुत ऊंचा मानते हैं। समा गए, लीन हो गए, लेकिन आप जानते हो कि वह जो लीन अवस्था कहते हैं ड्रामा अनुसार प्राप्त किसको भी नहीं होती। बाप समान बन सकते हैं लेकिन बाप में समा नहीं सकते। उन्हों के लीन अवस्था में कोई अनुभूति नहीं, कोई प्राप्ति नहीं। और आप लीन भी हैं और अनुभूतियाँ, अनुभूति और प्राप्तियाँ भी हैं। आप लीन भी हैं और आपको अनुभूति भी होती है और प्राप्तियाँ भी होती, क्योंकि आपने बाप को पहचाना है, बाबा को हम सब ने पहचाना है, इसीलिए प्राप्तियाँ हैं। आप चैलेंज कर सकते हो जिन लीन अवस्था में या समा जाने की स्थिति के लिए आप प्रयत्न कर रहे हो, लेकिन हम जीते जी समा जाना व लीन होना उसकी अनुभूति अभी कर रहे हैं। जब लवलीन हो जाते हो, स्नेह में समा जाते हो, तो कुछ याद रहता है? बाबा पूछते हैं, तो कुछ याद रहता है? बाप और मैं समान स्नेह में समाये हुए, सिवाय बाप के और कुछ है ही नहीं। दो से मिलकर एक हो जाते हैं, बाप और मैं। समान बनना अर्थात समा जाना, समान बनना अर्थात समा जाना, एक हो जाना। तो ऐसे अनुभव किए हैं बाबा बच्चों से पूछते हैं। कर्म योग की स्थिति में ऐसी लीन का अनुभव कर सकते हो। बा अलग बाबा कहते कर्म योग की स्थिति में ऐसा लीन का अनुभव कर सकते हो। माना कर्म योग कोई कार्य कर रहे हो आप, कर्म करते करते कोई भी कार्य कर रहे हो तो ऐसे लीन अवस्था का अनुभव कर सकते हो या अलग बैठकर लीन हो सकते हो, क्या समझते हो? कर्म योगी स्थिति में ऐसे लीन हो सकते हो या नहीं? मुश्किल है। कर्म भी करो और लीन भी रहो, हो सकता है बाबा पूछ रहे हैं।
कर्म भी करते रहो, कार्य भी करते रहो और लीन भी रहो, बाबा की याद में लीन भी रहो, समाये भी रहो। कर्म करने के लिए नीचे नहीं आना पड़ेगा, कर्म करते हुए लीन हो सकते हो। इतने होशियार हो गए हो, बाबा बच्चों से पूछते हैं आज बच्चों के, बाबा कहते हैं इतने होशियार हो गए हो, कर्म करते हुए लीन हो सकते हो। कर्म योगी बनने वाले को कर्म में भी साथ होने के कारण एक्स्ट्रा मदद मिल सकती है, क्योंकि एक से दो हो गए तो काम बढ़ जाएगा। अगर एक काम कोई एक करे, दूसरा साथी बन जाए तो वह काम सहज होगा या मुश्किल होगा। हाथ आपके हैं, बाप तो अपने हाथ पांव चलाएंगे नहीं, हाथ आपके हैं लेकिन मदद बाप की है। तो डबल फोर्स से काम अच्छा होगा। काम भले ही कितना मुश्किल हो लेकिन बाबा की मदद है तो सदा उमंग, उत्साह, हिम्मत, अथकपन की शक्ति देने वाला होगा। जिस कार्य में उमंग, उत्साह व अथकपना होता है वह काम सफल होता है। तो बाप हाथों से काम नहीं करते लेकिन मदद देने का काम करते हैं। तो कर्म योगी जीवन अर्थात डबल फोर्स से कार्य करने की जीवन। कर्मयोगी जीवन अर्थात डबल फोर्स से कार्य करने की जीवन। आप और बाप प्यार में कोई मुश्किल व थकावट फील नहीं होती। प्यार अर्थात सब कुछ भूल जाना, कैसे होगा, क्या होगा, ठीक होगा या नहीं होगा, ये सब भूल जाना। हुआ ही पड़ा है। जहाँ परमात्म हिम्मत है, कोई आत्मा की हिम्मत नहीं है। बाबा ने कहा जहाँ परमात्म हिम्मत है, जहाँ आपके पास बाबा की हिम्मत है तो और कोई आत्मा की हिम्मत नहीं है। तो जहाँ परमात्म हिम्मत है, मदद है, वहाँ निमित्त बनी आत्मा में हिम्मत आ ही जाती है। जहाँ बाबा की मदद मिलती है वहाँ जो निमित्त आत्माएं बनी होती हैं उसमें हिम्मत आ ही जाती है। और ऐसे साथ का अनुभव करने वाले, मदद के अनुभव करने वाले के सदा संकल्प क्या कहते हैं? नथिंग न्यू, विजय हुई पड़ी है, सफलता है ही। ये है सच्चे प्रेमी की अनुभूति। जब हद के आशिक के अनुभव करते हैं कि जहाँ है वहाँ तू ही तू है। जब हद के आशिक का अनुभव करते हैं जहाँ है वहाँ तू ही तू है, वह सर्वशक्तिमान नहीं लेकिन बाप सर्वशक्तिमान है। बाप सर्वशक्तिमान है, साकार शरीरधारी नहीं, लेकिन जब चाहे जहाँ चाहे सेकंड में पहुँच सकते हैं। बाबा भले ही साकार शरीरधारी ना हो आप, लेकिन जब चाहे आपकी भावनाओं से बाबा सेकंड में पहुँच सकते हैं। ऐसे नहीं समझो कि कर्म योगी जीवन में लवलीन अवस्था नहीं हो सकती, होती है। साथ का अनुभव अर्थात लब का प्रैक्टिकल सबूत साथ है।
तो सहज योगी सदा के योगी हो गए ना। लवर अर्थात सहज योगी, लवर अर्थात सहज योगी। इसीलिए डायरेक्शन भी दिया है कि तपस्या वर्ष तो प्राइज लेने के समीप आ रहा है, लेकिन समाप्त नहीं हो रहा है। इसमें अभ्यास के लिए, प्रैक्टिस के लिए सेवा को हल्का किया और तपस्या को ज़्यादा महत्व दिया। लेकिन इस तपस्या वर्ष के समीप संपन्न होने के बाद प्राइज तो ले लेना, लेकिन आगे जो कर्म और योग, सेवा और योग, जो भी बैलेंस की स्थिति बताई है, बैलेंस का अर्थ ही है समानता। याद तपस्या और सेवा में समानता हो, याद तपस्या और सेवा में समानता हो, शक्ति और स्नेह में समानता हो, प्यारे और न्यारेपन में समानता हो, कर्म करते हुए कर्म से न्यारा अलग बैठने में स्थिति में समानता हो। जो इस समानता के बैलेंस की कला में नंबर जीतेगा वो महान होगा। तो दोनों कर सकते हो कि नहीं? सर्विस शुरू करेंगे तो ऊपर से नीचे आ जाएंगे। ये वर्ष तो पक्के हो गए हैं, अभी बैलेंस रख सकते हो या नहीं? सर्विस में खिटखिट होती है, इसमें भी पास तो होना है ना। पहले सुनाया कि कर्म करते भी कर्म योगी बनते भी लवलीन हो सकते हो। बाबा ने कहा पहले सुनाया कि कर्म करते कर्म योगी बनते भी बाबा की याद में लीन हो सकते हो, बाबा की याद में समा सकते हो, फिर तो विजयी हो जाएंगे। अभी प्राइज उसको मिलेगा जो बैलेंस में विजयी होगा। अभी प्राइज किसको मिलेगा? जो बैलेंस में विजयी होगा। आज विशेष निमंत्रण दिया है, आपका स्वर्ग ऐसा होगा। बाप दादा बच्चों के मनाने में ही अपना मनाना समझते हैं। आप स्वर्ग में मनाएंगे, बाप इस मनाने में ही मनाएंगे। खूब मनाना, नाचना, खूब झूलना, सदा खुशियाँ मनाना। पुरुषार्थ की प्रारब्ध अवश्य मिलेगी। यहाँ सहज पुरुषार्थी हो और वहाँ सहज प्रारब्धी हो। यहाँ पर सहज पुरुषार्थी बनो। सहज पुरुषार्थी कैसे बनेंगे? जितना सहज बाबा को प्यार से याद करेंगे उतना ही उतना सहज पुरुषार्थी बनेंगे और वहाँ सहज प्रारब्धी हो, लेकिन हीरे से गोल्ड बन जाएंगे। हीरे से गोल्ड बन जाएंगे। अभी क्या हो? हीरे हो। पूरा संगम युग ही आपके लिए विशेष बाप और बच्चे व कंपेनियन बनने का प्रेम दिवस है। सिर्फ आज प्यार का दिन है या सदा प्यार का दिन है? बाबा बच्चों से पूछते हैं, एक दिन प्यार का दिन है बाबा से या सदा प्यार का दिन है? यही भी बेहद का ड्रामा के खेल में छोटे छोटे खेल हैं। तो इतना स्वर्ग सजाया है, उसकी मुबारक हो।
ये सजावट बाप को सजावट नहीं दिखाई देती, लेकिन सबके दिल का प्यार दिखाई देता है। आपके सच्चे प्यार के आगे ये सजावट तो कुछ नहीं है। बाप दादा प्यार को देख रहे हैं। वैसे जिसको निमंत्रण देते हैं तो निमंत्रण में आने वाला बोलता नहीं है, निमंत्रण देने वाले बोलते हैं। बच्चों का इतना प्यार है जो बाप के सिवाय समझते हैं, कुछ अंतर पड़ जाता है। इसीलिए दिल का प्यार प्रत्यक्ष करने के लिए आज ये खेल रचा है। बाबा कहते हैं बच्चों को इतना प्यार है जो बाप के सिवाय समझते हैं, कुछ अंतर पड़ पड़ जाता है, इसीलिए दिल का प्यार प्रत्यक्ष करने के लिए आज खेल रचा है। अच्छा, सर्व सदा स्नेह में समाई हुई आत्माओं को, सदा स्नेह में साथ अनुभव करने वाली आत्माओं को, सदा एक बाप दूसरा न कोई, ऐसे समीप समान आत्माओं को, संगम युग के श्रेष्ठ प्रारब्ध स्वर्ग के अधिकारी आत्माओं को, सदा कर्म योगी जीवन की श्रेष्ठ कला के अनुभव करने वाली विशेष आत्माओं को, सदा सर्व हद के आकर्षण से मुक्त लवलीन आत्माओं को बाप का सर्व संबंधों के स्नेह संपन्न याद प्यार और नमस्ते। आज बाबा महारथी दादियों और मुख्य भाइयों से मुलाकात कर रहे हैं। बाबा कहते हैं जो निमित्त है उसको सदा सहज याद रहती है। आप सबका भी निमित्त बनी आत्माओं से विशेष प्यार है ना। निमित्त माना जिसको बाबा ने चुना है, जैसे सेंटर्स पे बहनें, हमारी दादियाँ, तो बाबा कहते हैं जो निमित्त है, जिसको बाबा ने निमित्त बनाया है, जो टीचर्स बहनें हैं, उससे विशेष प्यार रहता है। इसीलिए आप सब समाये हुए हो। निमित्त बनी हुई आत्माओं का ड्रामा में पार्ट नोंदा हुआ है। शक्तियाँ भी निमित्त हैं, पांडव भी निमित्त हैं। ड्रामा ने शक्तियों और पांडवों को साथ साथ निमित्त बनाया है। तो निमित्त बनने की विशेष गिफ्ट है। निमित्त का पार्ट सदा न्यारा और प्यारा बनाता है। अगर निमित्त अगर निमित्त भाव का अभ्यास स्वतः और सहज है तो सदा स्व की प्रगति और सर्व की प्रगति उन्हों के हर कदम में समाई हुई है। उन आत्माओं का कदम धरनी पर नहीं लेकिन स्टेज पर है। चारों ओर की आत्माएँ स्टेज को स्वतः ही देखती हैं। बेहद की विश्व की स्टेज है और सहज पुरुषार्थ की भी श्रेष्ठ स्टेज है। दोनों स्टेज ऊँची हैं। निमित्त बनी हुई आत्माओं को सदा ये स्मृति स्वरूप रहता है कि विश्व के आगे एक बाप समान का एग्जाम्पल है।
ऐसे निमित्त आत्माएँ बनी हो, बाबा पूछते हैं, स्थापना की आदि से अब तक निमित्त बने हैं और सदैव रहेंगे। ऐसे है ना, बाबा पूछते हैं दादियों से, स्थापना की आदि से अब तक निमित्त बने हैं और सदैव रहेंगे। ये भी एक्स्ट्रा लक है और लक दिल का लब स्वतः बढ़ाता है। ये भी एक्स्ट्रा भाग्य है, लक माना भाग्य है और लक भाग्य क्या करता है, दिल का प्यार स्वतः बढ़ाता है। अच्छा है, निमित्त बनकर प्लान बना रहे हो, बाप दादा के पास तो पहुंचता है। प्रैक्टिकल में स्वयं शक्तिशाली बन औरों में भी शक्ति भरते प्रत्यक्षता को समीप लाते चलो। अब मेजॉरिटी आत्माएं इस दुनिया को देख देख कर थक गई हैं, नवीनता चाहती हैं। नवीनता के अनुभव अभी करा सकते हो। जो किया बहुत अच्छा, प्रैक्टिकल में भी बहुत अच्छा होना है। देश विदेश ने प्लान अच्छे बनाए हैं। ब्रह्मा बाप को प्रत्यक्ष किया अर्थात बाप दादा को साथ साथ प्रत्यक्ष किया, क्योंकि ब्रह्मा बना ही तब जब बाप ने बनाया। तो बाप में दादा, दादा में बाप समाया हुआ है। ऐसे ब्रह्मा बाप को फॉलो करना अर्थात लवलीन आत्मा बनना, ऐसे है ना। अच्छा, अब बाबा पार्टियों से मुलाकात कर रहे हैं। सभी के दिल की बातें दिलाराम के पास बहुत तीव्र गति से पहुंच जाती हैं। सबके दिल की बातें दिलाराम बाप के पास बहुत तीव्र गति से पहुंच जाती हैं। आप लोग संकल्प करते हो, बाप दादा के पास पहुंच जाता है। बाप दादा भी सभी के अपने अपने विधि पूर्वक संकल्प, सेवा और स्थिति सबको देखते रहते हैं। पुरुषार्थी सभी हो, लगन भी सब में है, लेकिन वैरायटी ज़रूर है। लक्ष्य सबका श्रेष्ठ है और श्रेष्ठ लक्ष्य के कारण ही कदम आगे बढ़ रहा है, लेकिन गति में अंतर है। कोई तीव्र गति से बढ़ रहे हैं, कोई साधारण गति से बढ़ रहे हैं। प्रगति भी होती है लेकिन नंबरवार। तपस्या का भी उमंग उत्साह सभी में है, लेकिन निरंतर और सहज उसमें अंतर पड़ जाता है। सबसे सहज और निरंतर याद का साधन है सदा बाप का साथ अनुभव हो। साथ की अनुभूति याद करने की मेहनत से छुड़ा देती है। जब साथ हैं तो याद तो रहेगी ना, बाबा कहते हैं जब साथ हैं तो याद तो रहेगी ना। और साथ सिर्फ ऐसे नहीं कि साथ में कोई बैठा है, लेकिन साथी अर्थात मददगार हैं। साथ वाला अपने काम में बिजी होने से भूल भी सकता है, लेकिन साथी नहीं भूलता।
तो हर कर्म में बाप का साथ साथी रूप में है। साथ देने वाला कभी नहीं बोलता। साथ है, साथी है और ऐसा साथी है जो कर्म को सहज कर्म कराने वाला है। वह कैसे भूल सकता है? साधारण रीति से भी अगर कोई भी कार्य में कोई सहयोग देता है तो उसके लिए बार बार दिल में शुक्रिया गाया जाता है। अगर कोई आपकी मदद करता है तो उसका दिल में शुक्रिया गाते हैं ना बार बार। तो बाप तो साथी बन मुश्किल को सहज करने वाले हैं। तो बाबा हमारी कितनी मदद करता है। तो बाबा कहते हैं ऐसे साथी को कैसे भूल सकते हो? ऐसे साथी को भला भूल सकते हो? नहीं भूल सकते हो। अच्छा, ये थी हमारे बाबा की बहुत सुंदर मुरली, जिसमें बाबा ने आज पूरा ही पूरा सार जो मुरली का है वो बस लव में लीन रहने की अवस्था है। बाबा कहते हैं बाबा की याद में, बाबा के प्यार में लीन होना है। प्यार तो सब करते हो लेकिन लीन नहीं रहते हो, भूल जाते हो बीच बीच में। तो बाबा के प्यार में समाये रहना है और जितना जितना प्यार से बाबा को याद करेंगे उतना उतना आपका पुरुषार्थ सहज होता जाएगा। आप कहते हैं ना बाबा योग नहीं लगता है, योग याद नहीं रहती है, तो बाबा को प्यार से याद करिए। बस यही आपका सहज योग है, यही बाबा से सहज याद है। अच्छा, ओम शांति। aaj ki murli से वरदान है, स्मृति के महत्व को जान अपनी श्रेष्ठ स्थिति बनाने वाले अविनाशी तिलकधारी भव। भक्ति मार्ग में तिलक का बहुत महत्व है। जब राज देते हैं तो तिलक लगाते हैं। सुहाग और भाग्य की निशानी भी तिलक है। ज्ञान मार्ग में फिर स्मृति के तिलक का बहुत महत्व है। जैसी स्मृति वैसी स्थिति होती है। अगर स्मृति श्रेष्ठ है तो स्थिति भी श्रेष्ठ होगी। इसीलिए बाप दादा ने बच्चों को तीन स्मृतियों का तिलक दिया है। स्व की स्मृति, बाप की स्मृति और श्रेष्ठ कर्म के लिए ड्रामा की स्मृति। स्वयं की स्मृति में आत्मा हूँ, बाप की स्मृति और श्रेष्ठ कर्म के लिए ड्रामा की स्मृति। अमृत वेले इन तीनों स्मृतियों का तिलक लगाने वाले अविनाशी तिलकधारी बच्चों को स्थिति सदा श्रेष्ठ रहती है। स्लोगन है aaj ki murli से, सदा अच्छा अच्छा सोचते रहो तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा। सदा अच्छा अच्छा सोचते रहो तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा। ओम शांति।